तमाम फंक्शनैलिटीज़ कवर करेंगे ताकि आपको एक SEO प्रोफेशनल या SEO एक्सपर्ट बनाया जा सके और आप अपनी किसी भी वेबसाइट को Google सर्च में टॉप पे रैंक कर सकें। तो अपने इस वीडियो सीरीज़ में हम बेसिक टू एडवांस तमाम चीज़ें तरतीब वाइज सीखेंगे और वो तमाम फंक्शनैलिटीज़ जो SEO में यूज़ की जाती हैं उसको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके देखेंगे प्रोजेक्ट्स पे। अच्छा, before starting this SEO course I recommend that you must have two to three things जो आपके पास पहले से होनी चाहिए। तो इस कोर्स को लेने से पहले आपके पास कोई वेबसाइट, कोई डोमेन जो है वो लाजमी होनी चाहिए, जाके आप प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके देख सकें उन तमाम टूल्स को जो हम यहाँ पर सीखेंगे। तो अगर आपके पास ये सब कुछ नहीं भी है तो मैं आपको कम्प्लीटली ज़ीरो स्क्रैच से बताऊंगा कि आप इसको कैसे परचेज़ कर सकते हैं और कैसे अपनी वेबसाइट बना के उस पर काम स्टार्ट कर सकते हैं। तो अगर आपने होस्टिंग परचेज़ करनी है तो मैं आपको रिकमेंड भी कर देता हूँ, ज़्यादातर जो यूज़ होता है इंटरनेशनली वो होस्ट गेटर यूज़ होता है, तो होस्ट गेटर से आप बाय कर सकते हैं। होस्ट गेटर लिखेंगे आप Google सर्च पे तो ये आपके पास टॉप पे एक वेबसाइट होस्टिंग आ जाएगी। यहाँ पर आपके पास इनके डिफरेंट प्लान्स हैं, वो आप बाय कर सकते हैं। तो आपके पास एक डोमेन और एक होस्टिंग लाजमी होनी चाहिए। अच्छा, अब हम देखते हैं एक general overview of our SEO course outline. ये आउटलाइंस मैंने डिज़ाइन की हैं एक बेसिक यूज़र को मद्देनज़र रखते हुए कि अगर किसी को बिल्कुल प्रीवियस नॉलेज नहीं है तो वो भी इस पर एक्सपर्ट बन सकता है। हम डायरेक्टली एडवांस लेवल पे बिल्कुल नहीं जाएंगे, स्टेप बाय स्टेप बिल्कुल बेसिक से डिस्कस करेंगे। तो अगर आपको ऑलरेडी नॉलेज भी है तो आप इस वीडियो को टू एक्स करके भी सुन सकते हैं। जो वीडियो आपके पास प्ले हो रही है उसमें लेफ़्ट साइड पे एक वन एक्स लिखा होगा छोटा सा नीचे, तो आप उसको टू एक्स पे करके देख सकते हैं, या फिर उन पार्ट्स को स्किप भी कर सकते हैं जो आपको ऑलरेडी आते हैं। तो इंट्रोडक्शन में हम देखेंगे what is SEO, जिसको बिल्कुल भी नहीं पता SEO के बारे में तो उसको मैं SEO के बारे में पूरा एक्सप्लेन करूंगा। फिर हम देखेंगे what SEO does, how SEO works. फिर हम देखेंगे कि SEO रैंकिंग्स क्या होती हैं और आप उसको Google पे जो है वो रैंक करवाने का क्या मतलब होता है, उसमें क्या फैक्टर्स देखे जाते हैं। अब हो सकता है कि ये पार्ट्स में से कुछ चीज़ें आपको ऑलरेडी पता हो, लेकिन फिर भी मैं रिकमेंड करूँगा कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपके नॉलेज में नहीं होंगी, तो आप इसको बेशक क्विकली गो थ्रू करें, लेकिन इसको लाजमी देखें तमाम पार्ट्स को। फिर हम देखेंगे कुछ डिफरेंट टूल्स के अगर आपने SEO रैंकिंग्स को मेज़र करना है, डिटरमिन करना है कुछ टूल्स के थ्रू, कैसे पता चलता है कि आपकी जो SEO रैंकिंग है वो कितनी स्ट्रॉन्ग है और उसमें कितना पोटेंशियल है ग्रो करने का, ये हम देखेंगे। फिर हम कुछ फैक्टर्स देखेंगे SEO टाइप से रिलेटेड, जिसमें ऑन पेज SEO में क्या क्या चीज़ें होती हैं वो तमाम चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। ऑफ पेज SEO में क्या क्या चीज़ें देखी जाती हैं वो हम डिस्कस करेंगे। फिर जिस तरह मैं आपको पहले बता रहा था कि SEO के लिए आपको डोमेन और होस्टिंग या मतलब कि कोई वेबसाइट ज़रूरी है होना।
तो उसमें जो है वो आप डोमेन की SEO रैंकिंग्स कैसे इम्प्रूव करेंगे, होस्टिंग से रिलेटेड जो है वो SEO रैंकिंग्स पे क्या फ़र्क पड़ता है और उसको किस तरीके से इम्प्रूव करेंगे। अब बेसिकली कोर्स की हद तक अगर देखा जाए तो एक्चुअली डोमेन और होस्टिंग ज़रूरी नहीं है थ्योरेटिकल नॉलेज के लिए, लेकिन मैं चाहता हूँ कि जो जो चीज़ें मैं आपको कम्युनिकेट कर रहा हूँ उसको आप प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके देखें अपनी वेबसाइट पे, ताकि मुझे मेक श्योर हो कि आप जो जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ आपको, आप उसको प्रैक्टिकली साथ साथ इंप्लीमेंट करके देख रहे हैं अपनी खुद की वेबसाइट पे। इससे फ़ायदा आपको ये होगा कि जो जो चीज़ें मैं आपको बताऊंगा वो अगर आप इंप्लीमेंट करेंगे आपको साथ साथ रिजल्ट्स आएंगे। तो जिस जिस तरीके से आपको रिजल्ट्स आते जाएंगे आपको एक प्रॉपर आउटपुट मिलता जाएगा और आपको सेटिस्फैक्शन मिलती जाएगी कि जो मैं चीज़ें अप्लाई कर रहा हूँ वो वाकई प्रैक्टिकली काम कर रही हैं। उसके बरक्स अगर आप सिर्फ एक चीज़ को थ्योरेटिकली पढ़ते हैं और प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके नहीं देखते तो बहुत सारी चीज़ें आपको फॉर the time being तो समझ में आ जाएंगी, लेकिन कुछ टाइम बाद आपको वो चीज़ें भूल जाती हैं और आपको उसकी प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन भी समझ में नहीं आती। So this is a prerequisite which you must have. अच्छा, इससे रिलेटेड जो परचेजिंग से रिलेटेड या how to create a website and purchase hosting and domain, ये कुछ चीज़ें आप यूट्यूब पे डालेंगे तो uh, जो मैंने जिस तरह कीवर्ड्स बताएं आप वो डालेंगे तो आपको काफ़ी सारी वीडियोस मिल जाएंगी इस पर कि आप किस तरह से उसको रजिस्टर करवा सकते हैं, डोमेन और होस्टिंग कैसे परचेज़ कर सकते हैं और अपनी वेबसाइट्स कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। अब इसमें हम और चीज़ें देखते हैं, SEO on CMS और कस्टम डिज़ाइन हम देखेंगे, SEO with WordPress, WordPress जो है वो क्या होता है, किस तरीके से यूज़ किया जाता है, WordPress इंस्टॉलेशन किस तरह से की जाती है। ऑन पेज SEO से रिलेटेड मैंने काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर लिस्ट एक बनाई हुई है, जो जो हम चीज़ें इसमें कवर करेंगे वीडियोस में। मैं वन बाय वन इससे रिलेटेड आपको वीडियोस की फॉर्म में बताऊंगा कि हर इंडिविजुअल टास्क को आप कैसे करेंगे। फिर ऑफ पेज SEO आ जाता है। ऑफ पेज SEO में काफ़ी सारे फैक्टर्स होते हैं, वो सारा हम डिस्कस करेंगे। और फिर आएगा हमारा जनरल FAQs, वो क्वेश्चंस जो प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करते हुए लोगों के माइंड में होते हैं, वो सारी चीज़ें हम इस सेक्शन में FAQs में कवर करेंगे। और ये हम रेगुलरली अपडेट भी करते रहते हैं, अगर किसी की भी कोई क्यूरी हो तो वो आप पोस्ट कर सकते हैं और आपको उसके आंसर्स इस सेक्शन में मिलेंगे। अच्छा, अब नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे SEO introduction. SEO introduction जो है वो मैं डिफरेंट पार्ट्स में कवर करूँगा, छोटा छोटा करके, ताकि आपके माइंड में जो है वो उसको ग्रैस्प करना आसान हो। आप अपना एक रजिस्टर भी ले लें, मैं रिकमेंड करता हूँ, पेन ले लें साथ में, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो आप उस पर लिख लें, ताकि आपके लिए फ्यूचर में रिवाइज़ करना या छोटे छोटे की पॉइंट्स जो आपके पास होंगे वो आपके पास लिखे हुए हों तो आपके लिए फॉलो करना ज़्यादा आसान होगा। ऑल्दो कि ये वीडियो कोर्स जो है वो लाइफ टाइम एक्सेस के साथ है, आप कभी भी फ्यूचर में कभी पूरा कोर्स भी रिवाइज़ करना चाहें तो आपके पास ये हमेशा इसका एक्सेस रहेगा। लेकिन फिर भी मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि जिस तरह आपके प्रैक्टिकल क्लास में ट्रेनिंग लेते हैं सेम इसी तरीके से आपने उसको फॉलो करना है। जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो लिखते जाएँ और फॉलो करते जाएँ। So see you in the next video.